जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि अष्टछाप की स्थापना किसने की है। तो चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, आंसर बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताएं क्या होगा सही आंसर। तो अष्टछाप की जो स्थापना की है वह किसने की है? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है, बिल्कुल सही आंसर बताया आप लोगों ने कि विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है, विट्ठलनाथ। विट्ठलनाथ आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, विट्ठलनाथ आपका यहाँ पर सही आंसर है। अष्टछाप के संस्थापक पूछा है, अष्टछाप के संस्थापक कौन है? क्वेश्चन नंबर पैंतीस में बताना है आपके लिए क्या होगा सही आंसर। अष्टछाप के जो संस्थापक हैं वह कौन है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और इसका जो सही आंसर होगा कौन है? तो आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि विट्ठलनाथ। विट्ठलनाथ आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही विट्ठलनाथ। ये आपका पीजीटी की परीक्षा में पूछा गया 2015 में। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा है छत्तीसवां की अष्टछाप की स्थापना का श्रेय जो जाता है वह किस आचार्य को जाता है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या है? विट्ठलनाथ। वही क्वेश्चन आपसे यहाँ पर जो है घुमाकर यहाँ पर पूछा गया है, तो विट्ठलनाथ आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा गया है सैंतीस की अष्टछाप के संस्थापक कौन है? तो ये क्वेश्चन आपका डबल हो गया है, आपका विट्ठलनाथ यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर अड़तीस पूछा है, अष्टछाप में कौन सम्मिलित नहीं है? देखिए नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, सम्मिलित नहीं है। ये देखिए ये क्वेश्चन आपके पूछे गए ही क्वेश्चन है, ओल्ड जो है ओल्ड पेपर इस प्रकार आप देख सकते हैं टीजीटी पीजीटी में क्वेश्चन पूछे गए, ओल्ड क्वेश्चन है आपके। ये तो आपका यहाँ पर सही आंसर है कि अष्टछाप में जो सम्मिलित नहीं है वह नहीं है कौन? तो आपका सही आंसर है केशवदास। केशवदास जो है ये अष्टछाप में सम्मिलित नहीं है, विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा गया है उनतालीस की सूरदास किस किस शिष्य थे? कौन? सूरदास बताना है। सूरदास जो थे ये किस किस शिष्य थे बताइए। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, सूरदास, वल्लभाचार्य, विट्ठलनाथ, गोकुलनाथ या नाभादास। किसके शिष्य थे? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर बिल्कुल सही यहाँ पर विकल्प नंबर एक यानी कि वल्लभाचार्य। वल्लभाचार्य आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा, जिन्होंने विकल्प नंबर एक बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। यहाँ पर देख लेते हैं क्या पूछा गया है अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन नंबर चालीस पूछा है कि नीचे दिए गए नामों में से कौन से कवि वल्लभाचार्य के शिष्य नहीं है। देखिए वल्लभाचार्य के शिष्य नहीं है पूछा है आपसे यहाँ पर, तो चतुर्भुज दास, कुंभन दास, सूरदास या परमानंद दास। तो क्वेश्चन नंबर है चालीस, और 40 का जो सही आंसर होगा वह क्या होगा राइट आंसर 40 का, तो आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर है 40 का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक यानी कि चतुर्भुज दास। चतुर्भुज दास जो हैं ये वल्लभाचार्य के शिष्य नहीं है, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा है इकतालीस, क्या पूछा है कि निम्न में से कौन विट्ठलनाथ का शिष्य था? तो विट्ठलनाथ के शिष्य सूरदास, परमानंद दास, चतुर्भुज दास या कृष्णदास। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर इकतालीस है और आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। तो विट्ठलनाथ के शिष्य थे तो आपका सही आंसर है कौन थे? चतुर्भुज दास। कौन थे? चतुर्भुज दास आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। चतुर्भुज दास जो हैं ये किसके शिष्य थे? विट्ठलनाथ के। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर बयालीस पूछा गया है। क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर बयालीस यहाँ पर दिया है कि इनमें से कौन से कवि जो है अष्टछाप में नहीं है। अष्टछाप की कवि नहीं है तो कौन नहीं है ये आपके लिए बताना है। तो बयालीस का आपका जो सही आंसर है बिल्कुल सही आंसर बताया कि आपका डी राइट आंसर है गोविंद दास। गोविंद दास जो हैं ये आपके अष्टछाप के कवि नहीं है। ये आपका प्रवक्ता परीक्षा 2009 में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तैंतालीस पूछा गया है, अष्टछाप के प्रमुख के कवि हैं नंददास, किसके शिष्य थे? अष्टछाप के प्रमुख कवि कौन? नंददास, ये किसके शिष्य थे? वल्लभाचार्य, रामानंद, विट्ठलनाथ या निम्बार्काचार्य। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस का सही आंसर आपके लिए यहाँ पर चयन करना है। तैंतालीस का आपका जो सही आंसर होगा वह क्या होगा? बिल्कुल सही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका सही आंसर है विट्ठलनाथ, यानी कि विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो बी दिया गया है वह आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा है अष्टछाप के प्रमुख कवि नंददास किसके शिष्य थे? ये क्वेश्चन आपका डबल हो गया, विट्ठलनाथ आपका सही आंसर होगा। वल्लभाचार्य के शिष्य नहीं है, देखिए यहाँ पर नहीं पूछा है आपसे, वल्लभाचार्य के शिष्य नहीं है तो कौन नहीं है? कुंभन दास, सूरदास, चतुर्भुज दास या परमानंद दास। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस पूछा है और आपका यहाँ पर जो सही आंसर होगा, सही आंसर क्या है बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। और वल्लभाचार्य के जो शिष्य नहीं थे वह कौन नहीं थे? तो आपका सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि चतुर्भुज दास। चतुर्भुज दास आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर छियालीस क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर छियालीस आपका यहाँ पर दिया गया है, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस। देखिए ये रहा आपकी स्क्रीन पर कि निम्नलिखित में से अष्टछाप के कवि कौन से नहीं है यहाँ पर? सूरदास, नंददास, मलूकदास या चीत स्वामी। अष्टछाप के कवि नहीं है तो अष्टछाप के जो कवि नहीं है वह कौन से नहीं है? तो आपका यहाँ पर छियालीस का जो सही आंसर है वह आपका राइट आंसर विकल्प नंबर आपका बी यानी कि मलूकदास। जो मलूकदास हैं, मलूकदास ये आपके अष्टछाप के कवि नहीं है तो मलूकदास आपका यहाँ पर सही आंसर है। मलूकदास की बात करें, ये जो है भक्ति काल की ज्ञानश्री शाखा है, इसके कवि थे कौन? मलूकदास। इनका जन्म कौशाम्बी के कड़ा ग्राम में हुआ था। और क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सैंतालीस पूछा गया है। क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से अष्टछाप के अंतर्गत न पढ़ने वाले कवि का नाम है। अष्टछाप के अंतर्गत न पढ़ने वाले कवि हैं कुंभनदास, नंददास, सुंदरदास या परमानंद दास। तो क्वेश्चन नंबर है आपका सैंतालीस और सैंतालीस का आपका जो सही आंसर है वह है आपका सैंतालीस का विकल्प नंबर बी यानी कि सुंदरदास। सुंदरदास आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प number B right answer. Sundardas जो है अष्टछाप के कवि नहीं है। सूर तुलसी कबीर की तरह ही जो सुंदरदास हैं ये भक्ति काल की प्रमुख पथ प्रदर्शक के रूप में उभरी थी। और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर अड़तालीस पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कवि अष्टछाप का कवि नहीं है। यहाँ पर बताइए, चार विकल्प दिए गए हैं। अष्टछाप का कवि कौन सा नहीं है? नंददास, चित स्वामी, परमानंद दास या हरिव्यास देव। क्वेश्चन नंबर 48 का सही आंसर बताना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर 48, और इसका जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर डी यानी कि हरिव्यास देव। हरिव्यास देव जो है आपका सही आंसर है। 2010 में टीजीटी में एक क्वेश्चन पूछा गया था, हरिदास देव अष्टछाप की कवि नहीं है बल्कि ये जो है निम्बार्काचार्य संप्रदाय की कवि हैं और नावादास द्वारा दी गई सूचना अनुसार श्री भट्ट के सुयोग्य शिष्य हरिव्यास हैं। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर उनचास क्या दिया गया है तो देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर उनचास आपका ये रहा आपकी स्क्रीन पर कि निम्न लिखित में से कौन अष्टछाप का कवि नहीं है। यहाँ पर भी आपके लिए वही बताना है, अष्टछाप की कवि कौन नहीं है, कुंभन दास या परमानंद दास, स्वामी हरिदास या चित स्वामी। क्वेश्चन नंबर उनचास पूछा है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है उनचास का वह है आपका विकल्प नंबर बी यानी कि स्वामी हरिदास। स्वामी हरिदास आपका सही आंसर होगा। अष्टछाप की कवि नहीं है स्वामी हरिदास, ये जो हैं इन्हीं के नाम से एक हरिदासी संप्रदाय का नामकरण हुआ था। सखी भाव प्रधान संप्रदाय होने के कारण इस संप्रदाय को सखी संप्रदाय भी कहा जाता है। कौन से संप्रदाय को? हरिदासी संप्रदाय को। और यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर 50 क्या पूछा गया है तो वह पूछा गया है हरिदास संप्रदाय को अन्य किस नाम से पुकारा जाता है, यह नाम है। अब भी पढ़ा यहाँ पर क्या पढ़ा कि जो हरिदास संप्रदाय है इसको सखी संप्रदाय भी कहा जाता है। तो विकल्प आपका सी जो यहाँ पर दिया गया है वह आपका सही आंसर है। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। जुगलमान चरित्र नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? ये ग्रंथ के लेखक आपके लिए बताना है, इस ग्रंथ के लेखक कौन है। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, नंददास हैं, चतुर्भुजदास हैं, कृष्णदास हैं या चीत स्वामी हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, चार विकल्प दिए गए हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। जुगलमान चरित्र नामक ग्रंथ के जो लेखक हैं वह कौन है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि कृष्णदास। कौन है? कृष्णदास आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर बी। देखिए सूरदास और नंददास के पश्चात कृष्णदास अष्टछाप कवियों में तीसरे स्थान पर आते हैं। कौन? अष्टछाप के कवियों में अगर तीसरे स्थान पर बात करें कौन आते हैं तो कृष्णदास आते हैं। और इन्होंने बल्ला वल्लभाचार्य ने इन्हें पुष्टि मार्ग में दीक्षित किया। इनके द्वारा रचित तीन रचनाएं हैं, भ्रमर गीत, प्रेम तत्व और जुगलमान चरित्र। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर बावन पूछा गया है। क्या पूछा गया है यहाँ पर कि भ्रमर प्रसंग का मूल स्रोत यहाँ पर बताना है। इसका मूल स्रोत क्या है? श्रीमद् भागवत का पंचम स्कंद, श्रीमद् भागवत का दसम स्कंद या श्रीमद् भागवत का तृतीय स्कंद या श्रीमद् भागवत का नवम स्कंद। क्वेश्चन नंबर बावन आपसे पूछा है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। भ्रमर गीत प्रसंग का मूल स्रोत है तो आपका सही आंसर है कि श्रीमद् भागवत का दसम स्कंद। ये जो है आपका विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। पीजीटी में 2009-4 में पूछा गया, ये आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो आपको यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर बताया आप लोगों ने। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अपना जो अगला क्वेश्चन पूछा गया है, क्या पूछा गया है? खेट कोतुकम किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर तिरपन है और तिरपन का आपका जो सही आंसर है रहीम, रसखान, कवि गंग या दादू दयाल। क्वेश्चन नंबर तिरपन का आंसर बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, चार विकल्प भी दिए गए हैं और खेट कोतुकम ये रचना आपसे पूछी है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है बिल्कुल सही विकल्प नंबर एक यानी कि रहीम। किसकी है? रहीम। आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक सही आंसर है, बिल्कुल सही रहीम। खेट कोतुकम के रचनाकार रहीम है और इनकी अन्य कृतियां अगर बात करें तो रहीम दोहावली जिसको रहीम सतसई, बरवैया नायिका भेद, नगर शोभा और मदनाष्टक, रास पंचाध्यायी, श्रृंगार सौर सौरठ, ये जो रचनाएं हैं किसकी हैं? ये हैं रहीमदास जी की। क्वेश्चन नंबर आपका चौवन पूछा है, बरवैया नायिका भेद के रचनाकार कौन है? तो बरवैया नायिका भेद के रचनाकार आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो अब भी पढ़ा बरवैया नायिका भेद ये जो है किसकी है? रहीम की है। विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर है, रहीम जी इसके रचनाकार हैं, तो सी राइट आंसर है। रहीम कृत मदनाष्टक की भाषा क्या है? ये क्वेश्चन आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। मदनाष्टक जो है इसकी भाषा आपके लिए बताना है, खड़ी बोली, ब्रज, अवधी या राजस्थानी। पचपन का सही आंसर आप बताइए। यहाँ पर 2004 में टीजीटी में ये क्वेश्चन पूछा गया था और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर एक यानी कि खड़ी बोली। बिल्कुल सही खड़ी बोली जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। रहीम कृत मदनाष्टक की भाषा खड़ी बोली है और रहीम का ब्रज भाषा और अवधि पर समान अधिकार था। रहीम का पूरा नाम पूछा जाता है, कई बार पूछा जा चुका है कि रहीम जी का पूरा नाम क्या है, तो अब्दुल रहीम खान खाना इनका जो है पूरा नाम था और इनकी गणना जो है कृष्ण भक्त कवियों में की जा सकती है। किसकी? रहीम जी की गणना।
तो इस प्रकार अपना यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। अब अगले वीडियो में यहाँ पर अपन पढ़ेंगे क्या रीतिकाल, रीतिकाल से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। तो तब तक के लिए बहुत ही धन्यवाद सभी के लिए। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ें जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है टेलीग्राम ग्रुप की, तो टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ जाएं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।